Guys, this is Bhushan Gayakwad again आप सभी का स्वागत है फिर एक बार इस नए video lecture में। दोस्तों इस video lecture में हम डिस्कस करेंगे mutation breeding के बारे में और insect resistant plant के बारे में, ठीक है। तो बेसिकली लास्ट video lecture में हमने देखा कि किस तरीके से disease resistant plant बनाए जाते हैं, ठीक है। Disease resistant plant बनाना कोई बहुत बड़ा खेल नहीं है, वही सिंपल दो प्लांट लेते हैं हम, ठीक है। एक प्लांट जिसमें disease resistancy है, दूसरा प्लांट जो कि जिसमें अच्छी प्रोडक्टिविटी अच्छी क्वालिटी है, दोनों को क्रॉस करवाते हैं, जो offspring आता है वो डिजीज रेजिस्टेंट भी होता है और उसमें अच्छी प्रोडक्टिविटी अच्छी क्वालिटी भी होती है, ठीक है। तो यही था disease resistant plant बनाना है अगर हमको तो, ठीक है। अब आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि mutation breeding क्या होती है, ठीक है। हमने सारी वेराइटीज़ भी लास्ट वीडियो में डिस्कस की थी, ठीक है। अगर आप ऊपर देखें ये वाला सेक्शन, तो हमने ये सारी वेराइटीज़, ये जो जितनी भी ये वेराइटीज़ आपको दिख रही है, तो ये सारी वेराइटीज़ को हमने डिस्कस किया है, ठीक है, कि कौन कौन सी वैरायटी कैसे कैसे याद रखनी है, या पूरा टेबल कैसे याद रखना है, वो सारा डिस्कशन पिछले वीडियो में हो चुका है। नहीं देखा तो प्लीज़ देखिए, बहुत अच्छी अच्छी ट्रिक्स है जो कि यहाँ पे मैंने लिख के रखी है। देखो ये सारी ट्रिक्स है जो कि हमने लास्ट video lecture में डिस्कस की थी, ठीक है। अब इस video lecture में हम बात करेंगे कि mutation breeding क्या होती है, insect resistant breeding क्या होती है, insect resistant plant कैसे बनाए जाते हैं, ठीक है। और इसी के साथ ये जो टेबल है इसको भी आपको पूरा पूरा लर्न कराऊंगा। जैसे पिछले वीडियो में जो ट्रिक्स बताई थी इसमें भी कुछ ट्रिक्स बताऊंगा और बहुत इजीली आपको ये लर्न कराऊंगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं mutation breeding के बारे में, ठीक है। अब mutation breeding क्या होती है, तो म्यूटेशन सबसे पहले समझते हैं। म्यूटेशन क्या होता है, डीएनए में चेंज आता है, सडन हेरिटेबल चेंज आता है डीएनए में, ठीक है। हेरिटेबल मतलब वो एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में ट्रैवल कर सकता है, ठीक है। तो ये चेंज आता है जीन में, जीनोटाइप में। जीनोटाइप क्या होता है हमने पढ़ा है मेंडेलियन इनहेरिटेंस में, ठीक है। तो म्यूटेशन एक सडन चेंज होता है जो कि डीएनए में आता है, हेरिटेबल होता है, ठीक है। जीनोटाइप में चेंज आता है, जीन में चेंज आता है, ठीक है। इसके वजह से अब डीएनए चेंज होता है, डीएनए चेंज होता है तो कैरेक्टर्स चेंज होते हैं, ठीक है। प्लांट के कुछ कैरेक्टर्स चेंज होते हैं, ठीक है। तो ये ये जो चेंज है डीएनए में जो चेंज आ रहा है जिसकी वजह से प्लांट के एनिमल के कैरेक्टर चेंज हो रहे हैं, ये किसके वजह से हो रहा है? ये बेसिकली कुछ म्यूटाजीन्स के वजह से होता है। म्यूटाजीन्स वो केमिकल या वो आ, वो एजेंट्स होते हैं जिनके वजह से म्यूटेशन आता है, ठीक है। तो कौन से एजेंट्स है म्यूटाजीन, कौन कौन से म्यूटाजीन होते हैं, तो यहाँ पे हम देखते हैं, यहाँ पे टेम्परेचर हो सकता है, हाई टेम्परेचर एक म्यूटाजीन की तरह हो सकता है, डीएनए को चेंज करवाता है, ठीक है। हाई कॉन्सेंट्रेशन ऑफ CO2, बहुत ज्यादा CO2 का कॉन्सेंट्रेशन भी एक म्यूटाजीन होता है जो कि डीएनए को चेंज करवाता है। एक्सरे, यूवी रेस भी हम देखते हैं कि म्यूटाजीन्स होते हैं जो कि डीएनए में चेंजेस लाते हैं, ठीक है। तो अगर इसको समझे अच्छे से तो हम क्या समझते हैं कि हमारे पास ये डीएनए है, ठीक है, we have this DNA. DNA पे बहुत सारे बेस पेयर्स होते हैं। डीएनए पे क्या होते हैं, बेस पेयर्स होते हैं। थाइमिन के अपोजिट में एडेनिन होता है, ठीक है, एडेनिन के अपोजिट में थाइमिन होता है, ग्वानिन के अपोजिट में साइटोसिन होता है, साइटोसिन के अपोजिट में ग्वानिन होता है। ट्रिपल बॉन्ड, ठीक है, ये ट्रिपल बॉन्ड, ये डबल बॉन्ड और ये डबल बॉन्ड, ठीक है। अगर इसमें एक भी बेस पेयर इधर से उधर चेंज हो जाए, मान लो यहाँ पे थाइमिन के जगह थाइमिन को रिप्लेस करके ग्वानिन आ जाए, ठीक है, या थाइमिन को रिप्लेस करके एडेनिन आ जाए, तो चेंज हो गया, बेस पेयर चेंज हो गया, तो डीएनए चेंज हो गया, डीएनए चेंज हो गया, तो डीएनए से अब जो प्रोटीन बनेगा ये प्रोटीन भी चेंज होगा, फुल प्रोटीन पूरा चेंज होगा, ठीक है, प्रोटीन भी नया मिलेगा हमको। अब क्योंकि प्रोटीन नया मिलेगा तो कैरेक्टर नया मिलेगा ना भाई, न्यू कैरेक्टर मिलेगा। न्यू कैरेक्टर की वजह से प्लांट में नए कैरेक्टर हमको मिलेंगे। तो हमें प्लांट में नए कैरेक्टर ही तो चाहिए mutation breeding में। हमने बोला disease resistant plant form करना है, तो हमने क्या बोला था, ध्यान समझो, हमने बोला था अगर हमें कोई disease resistant plant form करना है तो हमें एक disease resistant पेरेंट चाहिए, हमें ऐसा एक पेरेंट चाहिए जो डिजीज रेजिस्टेंट हो, ठीक है, और फिर दूसरा एक पेरेंट चाहिए जिसमें अच्छी क्वालिटी के, अ, कैरेक्टर्स हो, गुड क्वालिटी के कैरेक्टर, गुड क्वालिटी, ठीक है, ये एक पेरेंट हो गया। तो ऐसे दो पेरेंट हो गए, ठीक है। दोनों को जब हम क्रॉस करेंगे तब ऐसा पेरेंट, ऐसा offspring आएगा जिसमें disease resistancy भी होगी और गुड क्वालिटी भी होगी। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो अगर मुझे ऐसा पेरेंट, ऐसा offspring चाहिए जो डिजीज रेजिस्टेंट भी है और गुड क्वालिटी भी है, तो मुझे एक पेरेंट भी तो चाहिए जिसमें disease resistancy हो। बट मान लो ऐसा कोई पेरेंट है ही नहीं, देयर इज नो पेरेंट जिसमें disease resistancy है, ऐसा कोई प्लांट ही नहीं है जिसमें disease resistancy है। एक वैरायटी है वीट की ले लेते हैं हम फॉर एग्जांपल, और वीट में कोई ऐसी वैरायटी नहीं है जिसमें disease resistancy है, मान लेते हैं अगर नहीं है तो हमें वो डेवलप करनी पड़ेगी। हम वो खुद डेवलप करेंगे कि भाई तू डिजीज रेजिस्टेंट नहीं है, तेरे को बनाएँगे, तेरे को बनाएँगे डिजीज रेजिस्टेंट। कैसे बनाएँगे डिजीज रेजिस्टेंस? तो चलो वही देखेंगे mutation breeding में, ठीक है। तो mutation breeding में हमने पहले समझ लिया कि भाई म्यूटेशन क्या है, डीएनए में चेंज आता है, सडन हेरिटेबल चेंज आता है जो कि कुछ म्यूटाजीन्स की वजह से आता है, जैसे कि हम बोल रहे हैं temperature, concentration of CO2, X-rays and UV rays, ठीक है। केमिकल म्यूटाजीन कौन कौन से है, केमिकल म्यूटाजीन्स की भी बात की गई है, नाइट्रस एसिड है, ठीक है, ईएमएस है जिसको इथिल मिथिल सल्फोनेट बोला जाता है, मस्टर्ड गैस है और कोल्काइसिन है। तो ये कुछ ऐसे केमिकल्स है जो म्यूटेशन कॉज करते हैं। तो अगेन यहाँ पे आपको M H T C T point of view से इसको याद रखना पड़ेगा, ठीक है, M H T C T, M H T C E T point of view से याद रखना पड़ेगा म्यूटाजीन, ठीक है। तो these are the mutagen, high temperature, high concentration of CO2, X-ray, ठीक है। केमिकल म्यूटाजीन कौन से, nitrous acid, ethyl methyl sulphonate, mustard gas और कोल्काइसिन। बहुत ज्यादा मुश्किल नहीं है, चार पांच नाम है, बहुत इजीली याद हो जाते हैं, थोड़ा सा दिमाग पे प्रेशर देना पड़ेगा बस, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं सीडलिंग और seeds are irradiated by the CO2 that is 60। CO 60 का मतलब है उसका आइसो, आइसोमर, आइसोमर है, ठीक है, आइसोटोप है, sorry. Exposure of UV bulb, UV light से एक्सपोजर देते हैं, एक्सरे मशीन से एक्सपोजर देते हैं, ठीक है, मतलब इनको म्यूटाजीन्स देते हैं। कंटिन्यूसली म्यूटाजीन्स अगर दिए किसी सीड को, ठीक है, कोई भी एक सीड को कंटिन्यूसली म्यूटाजिन दिए यूवी लाइट एक्सरे, तो उसके डीएनए में म्यूटेशन आएगा। अब म्यूटेशन आएगा तो बार बार डीएनए चेंज होगा, बार बार डीएनए चेंज होगा तो बार बार नए कैरेक्टर प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। तो ऐसे हम मान लेते हैं हमको एक disease resistant variety चाहिए, तो हम एक सीड में म्यूटेशन कराएँगे, हम देखेंगे कैरेक्टर चेंज हुए, कैरेक्टर चेंज हुए तो क्या ये disease resistancy शो करता है, does this shows disease resistancy, क्या ये disease resistancy शो करता है? अगर करता है तो बहुत अच्छी बात है, हमारा काम हो गया। नहीं करता है तो हमारा ये एक्सपेरिमेंट फेल हो गया। फिर हम दूसरा लेंगे, दूसरा सीड, उसको भी रेडिएट कराएंगे यूवी लाइट से या एक्स रेस से, ठीक है, ठीक है, यूवी लाइट या एक्स रेस से कराएंगे, मतलब उसको म्यूटेजिन देंगे। फिर डीएनए में चेंज आएगा, चेंज आया, चेंज अगर हमको फिर से disease resistancy का कैरेक्टर नहीं मिला, अगर disease resistancy का कैरेक्टर, disease resistancy का कैरेक्टर नहीं मिला तो फिर से हमारा एक्सपेरिमेंट फेल। फिर हम दूसरा सीड लेंगे। ऐसे करीब करीब हमें 500, 1000, 10,000 बार ट्राई करते रहना पड़ता है, ठीक है। सीड को म्यूटेट करते रहना पड़ता है, हमें बहुत सारे सीड लेने पड़ते हैं, सभी में म्यूटेशन करते रहना पड़ता है। एक बार कोई ऐसा म्यूटेशन होता है जिससे चेंज आता है डीएनए में, और डीएनए का चेंज एक चेंज प्रोटीन बनाता है, और प्रोटीन के वजह से disease resistancy आती है। क्या आती है? Disease resistancy. तो बहुत पेशेंस का और बहुत टाइप, टाइम कंज्यूमिंग काम है ये, ठीक है। तो disease resistancy लाने के लिए हमें बार-बार सीड्स को, प्लांट्स को बार-बार यूवी लाइट, एक्स रेज और बहुत सारे केमिकल म्यूटाजिन से उसको एक्सपोज करते रहना पड़ता है, ठीक है। ये 100 बार, 200 बार, 500 बार, 1000 बार जब हम करते हैं तब हमको कोई एक ऐसा चांस होता है, एक प्रोबेबिलिटी तो होती है कि disease resistant plant produce होता है, और disease resistant plant ही तो हमें प्रोड्यूस करना था। अब ये disease resistant plant हमारे पास प्रोड्यूस हो चुका है, अब इसकी ब्रीडिंग करेंगे। अब क्या करेंगे? ब्रीडिंग। तो बाय म्यूटेशन हमने बोला, बाय म्यूटेशन हमने disease resistance plant produce कर लिया, disease resistant plant produce किया, ठीक है। इस प्लांट को ऐसी वैरायटी के साथ क्रॉस करेंगे जिसमें गुड क्वालिटी है, गुड क्वांटिटी है, ठीक है, ठीक है। Crossed with variety, variety of good quality, good quality, good quantity, good quantity. तो ऐसी वैरायटी के साथ क्रॉस करेंगे। क्रॉस करने के बाद क्या मिलेगा हमें? ऐसा प्लांट मिलेगा जो डिजीज रेजिस्टेंस भी है, डिजीज रेजिस्टेंट भी है, और इसमें गुड क्वालिटी गुड वेराइटी भी है, गुड क्वालिटी है, गुड क्वांटिटी है। तो ये जो हमको offspring मिला ये हमारा डिजायर्ड offspring हो गया। अब इसको हम मार्केट में सेल कर सकते हैं कि भाई हमने ऐसा प्लांट डेवलप किया है जो disease resistancy भी है, जिसमें अच्छी क्वालिटी भी है, जिसमें अच्छी क्वांटिटी भी है फूड प्रोडक्शन में, किसान के मजे ही मजे, ठीक है। तो ये इस तरीके से ब्रीडिंग होती है। देखो पहले हमने क्या किया, mutation breeding इसको क्यों बोलते हैं समझते हैं। पहले हमने क्या किया, पहले हमने म्यूटेशन किया, पहले हमने क्या किया, म्यूटेशन। पहले हमने यहाँ म्यूटेशन करके देखा, एक्सपेरिमेंट फेल हो गया, म्यूटेशन करके देखा, एक्सपेरिमेंट फेल हो गया, म्यूटेशन करके देखा, एक्सपेरिमेंट पास हो गया, मतलब disease resistancy का कैरेक्टर डेवलप हो गया। अब ये जो disease resistancy का कैरेक्टर हमने म्यूटेशन से डेवलप किया, इसको हम अच्छी वैरायटी के साथ ब्रीडिंग कर रहे हैं, क्रॉस हाइब्रिडाइजेशन ब्रीडिंग कर रहे हैं ना, तो इसीलिए पहले म्यूटेशन फिर ब्रीडिंग, तो फिर जो offspring आया वो हम मार्केट में सेल कर सकते हैं। तो mutation breeding इसको बोलते हैं, म्यूटेशनल ब्रीडिंग, ठीक है। तो म्यूटेशनल ब्रीडिंग की जाती है, ठीक है।
सिंपल सी बात है। तो ऐसे में म्यूटाजीन्स यूज किए जाते हैं। देखो म्यूटाजीन्स कॉजेस जीन म्यूटेशन, जिसके वजह से क्रोमोसोमल एबरेशन होते हैं, क्रोमोसोम के स्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत चेंज आता है। The treated seedlings are then screened for resistance. अब ये ट्रीटेड सीडलिंग, जो जो छोटे छोटे प्लांट, छोटे छोटे सीडलिंग ट्रीट किए हैं, उसको, उसको स्क्रीन किया जाता है। स्क्रीन यानी उसकी छटाई की जाती है कि किसमें हमें disease resistancy मिली, ठीक है, जिसमें disease resistancy मिली उसको आगे भेजा जाएगा, ठीक है। तो स्क्रीन किया जाता है और स्क्रीन करने के बाद उसको ब्रीड किया जाता है, ठीक है। तो ये हम देखते हैं कि ये disease resistancy होता है, पेस्ट के लिए भी बनाया जाता है, हाई प्रोडक्शन के लिए भी बनाया जाता है, तो इनके साथ इनकी ब्रीडिंग होती है, ठीक है। ऐसे में एक वैरायटी देती है जगन्नाथ, जगन्नाथ, जय जगन्नाथ वैरायटी, ठीक है। तो ये जगन्नाथ वैरायटी किसके लिए है? राइस के लिए। आपको याद रखना है जगन्नाथ ये जो वैरायटी है, NEET MHT CET point of view से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है। Jagannath variety, Jagannath variety of rice, ये किसके लिए है? ये म्यूटेशनल ब्रीडिंग से बनाई गई है फॉर डिसीज रेजिस्टेंट, ठीक है। mutation breeding, म्यूटेशनल ब्रीडिंग से ये बनाई गई है for disease resistancy, for disease resistancy, ठीक है, क्लियर है। तो म्यूटेशनल ब्रीडिंग से disease resistancy के लिए बनाई गई वैरायटी राइस की जगन्नाथ, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट वैरायटी हमको देखने मिलती है यहाँ पे एन पी थ्री एटी सिक्स, ठीक है, वैरायटी ऑफ वीट। किसकी वैरायटी है? वीट की, ठीक है। ये रस्ट रेजिस्टेंस है। रस्ट किसके वजह से होता है? देखो यहाँ पे लिखा है ब्राउन रस्ट, किसके वजह से होता है? फंजाई। तो फंजाई की वजह से होने वाला जो रस्ट होता है वीट में, उसके लिए ये रेजिस्टेंट है, ठीक है। देखो यहाँ पे लिखा भी है ब्राउन रस्ट ऑफ वीट, देखो ना कितना रिलेटेड है यार, सब कुछ तो रिलेटेड है। यहाँ पे लिखा है ब्राउन रस्ट ऑफ वीट, ठीक है। तो रस्ट के लिए रेजिस्टेंट वैरायटी हमने बनाई, फंजाई से होने वाला disease white rust, rust, brown rust wheat में, और उसके लिए हमने एक वैरायटी बनाई जो कि है एन पी एट थर्टी सिक्स, ठीक है। नेक्स्ट हम और एक वैरायटी की बात करते हैं, इंदौर टू वैरायटी। इंदौर में बनाई गई होगी इसलिए इंदौर टू वैरायटी बोला गया। कॉटन की वैरायटी है ये, resistant to bollworm. Bollworm क्या होता है? वो वर्म जो बॉल में, कॉटन बॉल में एंटर करता है, पेनिट्रेट करता है और पूरे बॉल को खराब कर देता है, जिसकी वजह से कॉटन प्रोडक्टिविटी नहीं होती है। चलो डायग्राम से समझते हैं। अब कॉटन बॉल तो देखा होगा ना आपने कभी खेती में, अगर देखा होगा तो ऐसा होता है कॉटन बॉल, ठीक है। ये कॉटन बॉल होता है, ठीक है, ये कॉटन बॉल होता है, इसके अंदर कॉटन होता है, ठीक है। अब ये वर्म क्या करता है, वर्म क्या करता है, हम बोलते हैं वर्म जो है इसमें पेनिट्रेट करता है, अंदर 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 बोर करते जाता है, गड्ढा करते जाता है, अंदर से उसको पूरा खत्म कर देता है। खत्म कर देता है तो जो कपास हमको मिलता है, जो कॉटन हमको मिलता है, वो बहुत छोटा सा मिलता है, प्रोडक्टिविटी कम होती है, किसान को नुकसान होता है, वो नहीं चाहिए ना भाई। तो बॉल वर्म को रेजिस्ट करने वाला एक कॉटन का प्लांट इंडोर टू बनाया गया, ठीक है, mutation breeding से, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं रेजिना टू। रेजिना टू एक अगेन वैरायटी है, वैरायटी ऑफ कैबेज। किसकी वैरायटी है? कैबेज की वैरायटी। तो ये सारे के सारे हम देखते हैं ये रेजिस्टेंट होती है बैक्टीरियल रॉट के लिए, बैक्टीरियल रॉट के लिए। तो आपको याद रखना है MHT CET point of view से कि जगन्नाथ वैरायटी राइस के लिए है, ठीक है, जो कि एक disease resistant variety है। N P eighty three eight eight three six, N P eight three six ये जो वैरायटी है ये हम देखते हैं राइस की वैरायटी है जो कि रस्ट को रेजिस्ट करती है। दूसरा हमने देखा इंडोर टू वैरायटी जो कि कॉटन की वैरायटी है और ये रस्ट रेजिस्ट करती है बॉलवर्म को, ठीक है। रेजिना टू एक वैरायटी है जो कि कैबेज की वैरायटी है, ये रेजिस्ट करती है बैक्टीरियल रॉट को, ठीक है। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे क्लियर, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं plant breeding for developing resistant to insect pest. तो ऐसे प्लांट हमें प्रोड्यूस करने हैं जो कि insect pest को रेजिस्ट करेंगे, ऐसे प्लांट हमें प्रोड्यूस करने हैं जो कि insect pest को रेजिस्ट करेंगे, ठीक है। हमें पता है इंसेक्ट, इंसेक्ट जो कीड़े होते हैं वो प्लांट के लिए यूजफुल भी होते हैं, पॉलिनेशन कराते हैं, पोलन ग्रेन को ट्रांसफर करते हैं from one flower to another, जैसे हनी बीस। लेकिन कुछ इंसेक्ट होते हैं जो बहुत नुकसानमंद होते हैं, जैसे हमें अब अभी अभी ऊपर देखा हमने बॉलवर्म, बॉलवर्म तो एक छोटा सा इल्ली होता है, कीड़ा होता है, लेकिन ऐसे बहुत इंसेक्ट होते हैं जैसे ग्रास हॉपर, लोकस्ट बोलते हैं, लोकस्ट, ठीक है। तो ये लोकस्ट या ऐसे बहुत सारे इंसेक्ट ये प्लांट के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं, ये प्लांट को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं। तो ऐसे में हम कीटनाशक यूज करते हैं, पेस्टिसाइड्स, ठीक है। बट पेस्टिसाइड्स के अलावा अगर हमने ऐसे प्लांट ही डेवलप कर दिए जो पेस्ट रेजिस्टेंट है, मतलब प्लांट ही ऐसे डेवलप कर दो कि प्लांट में पेस्ट ग्रो ही ना हो, प्लांट पे पेस्ट आए ही ना, ठीक है, तो हमें कोई कीटनाशक डालने की, इंसेक्टिसाइड डालने की जरूरत ही नहीं होगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे सबसे पहले कुछ नेचुरल तरीके, ठीक है। तो development of morphological character, plant में कुछ ऐसे मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर डेवलप होंगे जिसकी वजह से इंसेक्ट रेजिस्ट होंगे प्लांट से, ठीक है। जैसे हेयरी लीव्स, अगर एक लीफ है और लीफ पे बहुत सारे कांटे हैं, ठीक है, एक लीफ है, लीफ पे बहुत सारे कांटे हैं, दो मिनट, दो मिनट हम देखते हैं, एक लीफ है, चलो डायग्राम से समझते हैं, diagram is the best thing understanding के लिए, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं ताकि हमारे पास और जगह मिल जाए, जगह जगह होएगी, ठीक है। तो हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि एक लीफ है, ये लीफ है, ठीक है, ग्रीन कलर का चाहिए क्या, चलो ग्रीन है लीफ, लीफ ग्रीन है, ठीक है। इस लीफ के ऊपर हेयरी हेयर्स है, बहुत स्पाइन लाइक हेयर्स, ठीक है, हेयरी लीफ है, लीफ के ऊपर ऐसे हेयर्स है, हेयर्स स्पाइन लाइक हेयर्स, कांटेदार लीफ है थोड़ा सा, ठीक है, कांटेदार लीफ है, इस पे कांटे हैं, हेयरी लीफ है। तो अब इंसेक्ट इस पे आने की हिम्मत करेगा क्या, जुर्रत करेगा क्या? नहीं बाबा इधर तो कांटे हैं। इंसेक्ट बोलेगा नहीं बाबा इधर तो कांटे हैं, मैं इधर कैसे जाऊंगा, मैं इधर नहीं जाऊंगा, ठीक है। तो इंसेक्ट अब इसके पास आने की हिम्मत नहीं करेगा, ठीक है। तो हेयरी लीफ हम प्रोड्यूस कर सकते हैं, पहली चीज़ हम बोल सकते हैं कि हम हेयरी लीफ प्रोड्यूस कर दे, हेयरी लीफ अगर हम प्रोड्यूस कर देते हैं तो प्लांट में, ठीक है, तो प्रोडक्शन ऑफ मॉर्फोलॉजिकल, कुछ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर को चेंज करेंगे। देखो डेवलपमेंट ऑफ मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर, हम प्लांट में कुछ कैरेक्टर को चेंज करेंगे, हेयरी लीव्स अगर आते हैं कॉटन में तो उसके वजह से इंसेक्ट जो है वो रेजिस्ट करते हैं। दूसरा वीट कॉटन एंड वीट बोला है, कॉटन और वीट में हेयरी लीव्स होते हैं जो कि इंसेक्ट को रेजिस्ट करते हैं, जैसे कि jassids and jassid cereal leaf beetle, एक बीटल होता है उसको रेजिस्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक एग्जांपल दिया है कि कॉटन और वीट में हेयरी लीव्स होते हैं जो कि इंसेक्ट को और जैसिड्स को जो है वो रेजिस्ट करते हैं, ठीक है, बीटल को रेजिस्ट करते हैं, सीरल लीफ बीटल को, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, again M H T C T point of view से इंपॉर्टेंट है।
दूसरा, दूसरा हम बात करते हैं कि solid stem in wheat leads to resistance of stem borer, ठीक है। स्टेम बोरर क्या करते हैं, स्टेम में गड्ढा करते हैं, अंदर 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 जाते हैं और स्टेम के अंदर का सारा माल खा पी लेते हैं, ठीक है। तो स्टेम बोरर को अगर हमें रेजिस्ट करना है तो हमें व्हीट की जो स्टेम है उसको स्ट्रांग बनाना पड़ेगा। अगर व्हीट की स्टेम बहुत सख्त होगी, बहुत स्ट्रांग होगी, तो वो गड्ढा ही नहीं कर पाएगा, छेद ही नहीं कर पाएगा, अंदर एंटर कैसे करेगा, है ना, सिंपल सी बात है। तो हम क्या करेंगे, सॉलिड स्टेम इन व्हीट, जिसके वजह से स्टेम बोरर अंदर ही नहीं जा पाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट, थोड़ा इधर ले लेते हैं क्या इसको, चलो इधर ले लेते हैं, ये तो हो गया ना अपना, ठीक है। हम्म, तो अब तीसरा देखो, तीसरा हम क्या बोलते हैं, पहला हमने देखा कि हम मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर में थोड़ा बहुत चेंज ला सकते हैं, जैसे कि वीट के और कॉटन में हम देखते हैं हेरी लीव्स होते हैं तो इंसेक्ट नहीं आते। दूसरा हम सॉलिड स्टेम बना सकते हैं वीट में, जिसकी वजह से अगर वीट की स्टेम सॉलिड होगी तो स्टेम बोरर नहीं अटैक करेंगे। मतलब ये क्या है, इंसेक्ट रेजिस्टेंट है ना भाई, इंसेक्ट इसमें आ नहीं रहे, अफेक्ट कर नहीं रहे, ठीक है। दूसरा देखो, biochemical changes, uh, characters, biochemical characters provide resistant to insect and pest. Biochemical character यानी प्लांट के अंदर कुछ केमिकल्स के चेंजेस, ठीक है, जिसके वजह से इंसेक्ट और पेस्ट आएंगे ही नहीं। इंसेक्ट या पेस्ट को क्या चाहिए, इंसेक्ट या पेस्ट को चाहिए शुगर। क्या चाहिए, शुगर, ठीक है। तो शुगर अगर कम रहेगा प्लांट में, शुगर अगर कम रहेगा, लो शुगर कंटेंट, ठीक है, low nitrogen and low sugar content अगर प्लांट में रहेगा तो वो तो आई शुगर के लिए रहे, इंसेक्ट किसके लिए आ रहे कि उसको प्लांट में अंदर जाएंगे, प्लांट को खाएंगे, शुगर मिलेगा, एनर्जी मिलेगी, मजा करेंगे। बट वो मजा ही नहीं हो रही, वो शुगर ही नहीं मिल रही, तो वो भाई उनका तो आना फेल हो गया ना। तो इसीलिए हम ऐसे प्लांट बनाएंगे जो लो शुगर कंटेंट हो, जिसमें शुगर कंटेंट थोड़ा कम हो, ठीक है। दूसरा, उसमें एस्पार्टिक एसिड का कंटेंट हाई हो। अगर प्लांट के स्टेम के अंदर बहुत एस्पार्टिक एसिड होगा तो इंसेक्ट के रहने के लिए वो सही जगह नहीं है। इंसेक्ट बोलेगा नहीं नहीं ये एसिडिक है भाई, मेरा तो चेहरा जल जाएगा, स्किन जल जाएगी, मैं नहीं जाऊंगा, ठीक है। तो इंसेक्ट यहाँ पे एंटर नहीं करेगा। तो यहाँ पे एक एग्जाम्पल है मेज का, देखो फॉर एग्जाम्पल बोला है कि बायोकेमिकल चेंजेस अगर हम लाते हैं, बायोकेमिकल कैरेक्टर में चेंजेस लाते हैं प्लांट के, तो क्या होगा। जैसे कि एग्जाम्पल है मेज का, मेज में अगर high sugar content, high aspartic acid अगर रखते हैं हम, मेज के प्लांट में हाई एस्पार्टिक एसिड होता है और लो नाइट्रोजन शुगर कंटेंट होता है, तो मेज में जो स्टेम बोरर है वो अटैक नहीं करते। स्टेम बोरर अंदर जाने वाले, ये मेज का प्लांट है, ये मेज का प्लांट है मान लेते हैं, इसमें ये होल करते हैं, होल करके अंदर जाते हैं, ठीक है, अंदर जाके खाना खाएंगे अपना जो भी खाएंगे, बट खाने में उनको शुगर ही नहीं मिलेगा और एसिड मिलेगा भर भर के, तो वो रहेंगे क्या वहां पे, नहीं, भागो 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 भागो, बाहर निकल आएंगे। अब बाहर निकल आएंगे तो फिर प्लांट बच गया ना, प्लांट कैसा हो गया, इंसेक्ट रेजिस्टेंट हो गया। क्यों हुआ, because of biochemical character, because of biochemical character, simple है, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट देखो, द नेक्टर लेस कॉटन, देखिए the nectar that is less cotton having smooth leaves develop resistance against bollworm. Bollworm में क्या है, बॉलवर्म में भी नेक्टर चाहिए उनको, कॉटन चाहिए। अगर थोड़ा कॉटन हम देखते हैं, लेस कॉटन लेस नेक्टर होता है, कॉटन में अगर नेक्टर लेस होता है, फ्लावर में नेक्टर ही बहुत कम है, नेक्टर खाने के लिए तो इंसेक्ट आते हैं, अगर नेक्टर ही नहीं है, नेक्टर क्या होता है, शुगरी सब्सटेंस होता है चिपचिपा सा, जो इंसेक्ट सक करते हैं फ्लावर से, ठीक है। अगर नेक्टर ही नहीं होगा तो इंसेक्ट ही नहीं आएंगे, इंसेक्ट नहीं आएंगे तो वहां पे वो बॉलवर्म उसको अफेक्ट नहीं कर पाएंगे, सिंपल है। स्मूथ लीव, स्मूथ लीव यानी वो उसमें से फिसल जाएंगे, वो उस पर ज्यादा देर तक अटैच होके नहीं रह सकते बॉलवर्म, ठीक है। तो इस तरीके से हमने ये सारे कैरेक्टर देखे कि इस तरीके से insect resistant plant होते हैं। प्लांट या तो उन पे हेयरी लीव्स होती है ताकि इंसेक्ट कांटे कांटे वाली लीव्स पे आके बैठेंगे नहीं। दूसरा, व्हीट में स्टेम जो है वो बहुत ज़्यादा थिक होती है जिससे बोरर बोर नहीं कर सकते, अंदर एंटर नहीं कर सकते। तीसरा हमने बोला बायोकेमिकल चेंजेस, बहुत सारा एस्पार्टिक एसिड दे देंगे मेज में, ठीक है, लो शुगर कंटेंट रखेंगे, इंसेक्ट आएंगे नहीं, बोलेंगे भाई ये नुकसान वाली जगह इधर नहीं जाना, ठीक है। नेक्टर लेस कॉटन, यानी कॉटन के प्लांट में बिल्कुल नेक्टर ही नहीं होगा, ठीक है, नेक्टर लेस कॉटन बोला है मतलब नेक्टर ही नहीं होगा। अब नेक्टर ही नहीं होगा तो वो खाने क्या जाएंगे, खाना ही नहीं है तो भाई सिंपल है ना, शादी में है जा रहे हो तुम और खाना ही नहीं है, तुम क्यों जाओगे शादी में सिर्फ अक्षित डालने? नो नो नो, गलत जवाब, ठीक है, तो कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है, अनलेस वो तुम्हारी बहुत करीबी फ्रेंड की शादी हो, ठीक है। तो अगर आप किसी शादी में जा रहे हो और वहाँ पे खाना ही नहीं है तो फिर क्या मजा है ना भाई, नहीं जाएंगे हम, ठीक है। तो वही है यहाँ पे इंसेक्ट बोलता है कि नेक्टरलेस कॉटन है, कॉटन में नेक्टर ही नहीं है यार, क्या जाऊँ इसमें, तो हो गया रेजिस्टेंट, ठीक है, क्योंकि कॉटन में हमको नेक्टर की जरूरत हमको तो नहीं पड़ती, हमको तो कॉटन चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, अब ये वेराइटीज़ है जिसको हमें याद करना है, इसके लिए ट्रिक मैं आपको बताऊंगा, सिंपल सिंपल सी बात है। ब्रासिका फ्लैट बीन ओकरा, पहले आपको ये याद रख लेना है, ब्रासिका फ्लैट बीन ओकरा, या ब्रासिका फ्लैट हो गई ओकरा पे, ठीक है, ओकरा पे, ओकरा बोलते हैं ना भोजपुरी में, ओकरा के, ओकरा को, ठीक है, ओकरा के समझावा माँ, हम ओकरा के प्यार करेली व करेला, ठीक है, जो भी ऐसा बोलते हैं भोजपुरी में, ठीक है, तो ओकरा के, तो वो याद रखना है आपको। ब्रासिका एक लड़की का नाम, अगेन मैंने जैसे बोला था जब भी लास्ट वीडियो में, ब्रासिका कंसीडर करो कि लड़की का नाम है ब्रासिका, वैसे हम राई को बोलते हैं, राई मस्टर्ड, ठीक है, जो राई हमारे ऊपर ढोकले में डलती है ना घर में, ठीक है, तो राई, ठीक है, brassica flat on mustard, okra, okra मतलब तो एक लड़का एक लड़की जो भी है ओकरा पे फ्लैट हो गई brassica, brassica is flat on okra, okra, ठीक है, तो याद रखना है। ये हो गया आपको टेबल, कॉलम याद हो गया। कॉलम के बाद आप अब रो याद करेंगे। रो कैसे याद करेंगे, जैसे हमने पिछले वीडियो में करा था वैसे रो कैसे याद करेंगे, ठीक है। तो रो के लिए सबसे पहले हम बात करते हैं ब्रासिका पूसा गौरव अफाइड बोला है, तो यहाँ पे बोलेंगे कि आ, यहाँ पे हम बोलेंगे brassica, brassica having affair with Gaurav, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, ब्रासिका का अफेयर है, अफाइड बोले तो अफेयर। ब्रासिका देखो करण राई ने, करण राई हमने लास्ट वीडियो में देखा था, करण राई ने व्हाइट स्वर्ण दिया था ब्रासिका को, लेकिन ब्रासिका तो गद्दार निकली, ब्रासिका वाज बेवफा, बेवफा निकली तो ब्रासिका क्या कर रही है, brassica having affair with Gaurav, ठीक है। तो हम बोलेंगे brassica have affair with Gaurav, affair with Gaurav, oh my god, ठीक है, ब्रासिका का अफेयर है गौरव के साथ, ठीक है। तो ये हमारा ट्रिक है, सिंपल ट्रिक है, कोई ज़्यादा मुश्किल वाली बात नहीं है, ठीक है। अरे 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 अफेयर नहीं आया स्क्रीन में, है ना, अफेयर इधर लिख देते हैं, किधर गया रे भाई अफेयर, ठीक है। तो brassica have affair with Gaurav, brassica का अफेयर किसके साथ है बोला हमने, गौरव। तो सिंपल सी बात है, आप कैसे याद रखना है इस पे आपको, ब्रासिका फॉर ब्रासिका, ठीक है, राई की वेराइटी, ठीक है, उसमें ब्रासिका ने कौन सी वेराइटी डेवलप की है, पूसा गौरव। कौन सी वेराइटी डेवलप की है, पूसा गौरव। पूसा गौरव, गौरव याद रहेगा, ठीक है, ब्रासिका की गौरव वेराइटी, ठीक है, किसके लिए रेजिस्टेंट है, अफाइड के लिए। किसके लिए रेजिस्टेंट है, अफाइड इंसेक्ट्स के लिए, ठीक है। Next flat bean, flat bean mister Bean सबने देखा होगा, बहुत बड़े कॉमेडियन है मिस्टर बीन, ठीक है। तो मिस्टर बीन हम बोलेंगे, मिस्टर बीन, ठीक है, मिस्टर बीन से आपको याद रखना है फ्लैट बीन, ठीक है, flat bean. Mister Bean cleared sem two sem three, ठीक है, उन्होंने अपनी सेमेस्टर जो होती है ना ग्रेजुएशन, सेमेस्टर टू सेमेस्टर थ्री दोनों क्लियर कर दिए, जस्ट आफ्टर गेटिंग फ्रूट। मतलब बाबा ने कोई एक फल दिया कि ले बेटा तेरा फल खा ले और तेरे सारे सेमेस्टर क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। तो यही बात हो गई कि मिस्टर बीन क्लियर्ड और पास्ट, पास्ट लिखते हैं ना हम, पास्ट, ठीक है, sem two, sem two and sem three, sem two and sem three, ठीक है, just after, just after getting fruit, getting fruit. बड़ा सिंपल है देखो, तो इसको कैसे याद रखेंगे हम, mister Bean for flat bean, ठीक है, इसकी कौन सी दो वैरायटी है, Pusa, Pusa for past, Pusa sem two, Pusa sem three, ठीक है। फिर उसके बाद जस्ट आफ्टर का मतलब है अफाइड, जस्ट का मतलब है जैसिड, जैसिड अफाइड, ठीक है, फ्रूट बोरर, फ्रूट का मतलब है फ्रूट बोरर, याद रहेगा। देखो यहाँ पे फ्लैट बीन, हाँ फ्लैट बीन का है Pusa sem two, Pusa sem three, jassids, aphid and fruit borer, simple है, just after getting fruit, simple simple simple, ठीक है। नेक्स्ट ओकरा, ओकरा, ओकरा के, ओकरा के प्यार करेली, ठीक है, दैट इज भोजपुरी लैंग्वेज है, भोजपुरी लैंग्वेज बड़ी प्यारी लैंग्वेज है, ठीक है। तो ओकरा के प्यार करेली, ओकरा से शादी करेली, ओकरा से बिहार रचावेली, जो भी है, क्या भारी भारी वर्ड है रे भाई, मज़ेदार है, देखिए तो मज़ेदार है। तो इसी को हम बनाएंगे अपना टेक्निक, ठीक है। तो मज़ेदार है तो इसको कैसे बोलेंगे, हाँ ओकरा से पूछो सावनी, ठीक है, पूसा सावनी है ना, वैरायटी क्या है, ओकरा से पूछो सावनी। एक लड़की बोल रही है अपनी दोस्त सावनी को कि ओकरा से पूछो सावनी, हम ए फोर शीट तभी देंगे, तभी देई जब वो ए फोर, जब वो हमें फ्रूट देगा, जब वो हमें फ्रूट देगा, फल देगा, ठीक है। तो हम क्या बोलेंगे, हिंदी में है ये ट्रिक, ओकरा से, ओकरा से पूछो, पूछो सावनी, ठीक है, ए फोर शीट तब मिलेगी, ए फोर शीट तब मिलेगी तब मिलेगी जब मुझे फ्रूट मिलेगा, जब, अरे यार ये किधर गया, ये गुम जाता है ना, जब मुझे, मुझे फ्रूट मिलेगा। तो ये ट्रिक है, ठीक है। ट्रिक आपको बनानी पड़ती है, आप जितने ट्रिक्स बनाओगे उतना आपके लिए इजी होगा। ये ट्रिक्स मैंने बनाई है, ठीक है, तो मेरे को याद रहती है। अगर आप भी ऐसी कोई ट्रिक बना सकते हो तो आपको याद रहेगा, सिंपल सी बात है। ओकरा से पूछो सावनी, ए फोर शीट तब मिलेगी जब मुझे फ्रूट मिलेगा। तो ये क्या है, ओकरा से फॉर ओकरा फॉर भिंडी, भिंडी की वैरायटी ओकरा, ठीक है। उसकी वैरायटी क्या है, उसकी वैरायटी कौन सी है भिंडी की, जो इंसेक्ट रेजिस्टेंट वैरायटी है वो कौन सी है, पूसा सावनी, पूछो सावनी यानी पूसा सावनी, ठीक है। ए फोर शीट, ये भी एक वैरायटी है, A four, A four, Pusa A four, ठीक है। Sheet for shoot borer, sheet for shoot borer, shoot borer यानी शीट, ठीक है। तब मिलेगी जब मुझे फ्रूट मिलेगा, फ्रूट बोरर, ठीक है, shoot borer and fruit borer. समझ में आया? सिंपल तरीका एकदम, बिल्कुल मुश्किल नहीं है। अगर समझ में आया तो लाइक कर दो, दोस्तों के साथ शेयर कर दो, बिल्कुल बिल्कुल चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर करो भाई, नए नए वीडियोस आपके लिए मैं लाते रहता हूँ, ठीक है। ऐसे ही चैनल को सपोर्ट करते रहो, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लो, टेक द स्क्रीनशॉट, ठीक है। जिंदगी के मजे लेते रहो, खुश रहो, लाइक जरूर कीजिएगा, बस इतना ही बोलना है। बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।